दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा 10 के NCERT के विज्ञान की किताब से अध्याय एक रासायनिक अपक्रिया एवं समीकरण के बारे में अध्ययन करेंगे। यह इस अध्याय का ग्यारहवा वीडियो है। हम सब इस अध्याय के इस ग्यारहवें वीडियो में एक प्रश्न पढ़ेंगे और इस प्रश्न को समझेंगे और इस प्रश्न के माध्यम से हम आज जानेंगे कि हमारा संगमरमर किस चीज़ का बना होता है, संगमरमर का क्या सूत्र है। तो प्रश्न हमारा क्या है, क्या आप जानते हैं दीवारों पर चूना पुताई के दो तीन दिन बाद दीवारों पर चमक क्यों आती है? तो प्रश्न हमारा बहुत ही रुचकर है, बहुत ही इंटरेस्टेड है और सामाजिक प्रश्न है, रसायन विज्ञान का सामाजिक प्रश्न है। प्रश्न यह है, क्या आप जानते हैं दीवारों पर चूना पुताई के दो तीन दिन बाद दीवारों पर चमक क्यों आती है? आपके घर में या आस पड़ोस में कहीं भी यदि चूने की पुताई होती है, आप देखते हैं कि उस दीवार पर चमक दो तीन दिन बाद ज़्यादा हो जाती है। आप निरीक्षण करके ध्यान देकर ये देखेंगे तो ऐसा होता है कि दो तीन दिन बाद ही दीवारों पर अच्छी सी चमक आती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दीवारों पर एक रासायनिक अपक्रिया होती है। वह रासायनिक अपक्रिया क्या है, उस रासायनिक अपक्रिया को हम बताएंगे। उस रासायनिक अपक्रिया के कारण ही दीवारों पर चार पाँच दिन, दो तीन दिन बाद चमक अच्छी आती है। वह रासायनिक अपक्रिया क्या है? वह रासायनिक अपक्रिया इस प्रकार है। हम क्या करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये चूने का पानी होता है, ये चूना होता है calcium hydroxide C A O two, ये क्या कहलाता है? चूना, चूने का पानी, यानी इसको एक्वेस कहते हैं, ए क्यू, इसको लिखा जाता है एक्वेस। ये क्या है? चूना। और कैसा चूना? क्या गीला चूना। क्या होता है? गीला। ये गीला चूना होता है जिसे हम दीवार पर पोतते हैं। और क्या होता है, इसके साथ ये रिएक्शन होता है, ऐसा ये रिएक्शन होता है, इसी कारण से ही हमारी दीवार चमकदार होती है। इसको कहते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। का नाम क्या है? Calcium, calcium, calcium hydroxide, calci, calcium hydra, calcium hydroxide, hydra, hydra, hydroxide, hydroxide, calcium hydroxide. ये हमारा इसका सूत्र है। और इस रिएक्शन क्या होता है, ये जो हमारा चूना है, दीवार पे हमने इस तरह से चूना को पोता और उसके बाद क्या होता है, हवा में, हवा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी होती है। हमारे वायुमंडल में हवा में क्या होती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है। और कार्बन डाइऑक्साइड क्या होती है, इस ये गैस हवा में कितना होता है, एक परसेंट होता है। बाकी ऑक्सीजन क्या होता है, इक्कीस परसेंट। हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट होता है, हमको पता है ऑक्सीजन कितना होता है, इक्कीस परसेंट, अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन। इसी तरह वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है, carbon dioxide gas, carbon di Oxide gas, oxide, oxide, इसको हम गैस को किससे लिखा जाता है? जी से लिखा जाता है। गैस को क्या लिखते हैं? जी से। कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है, ये दोनों मिल करके आपस में क्रिया होता है। दीवार से क्या होता है? पानी जो हम एक से जलीय विलयन, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का जलीय विलयन जो दीवार पर चिपकाया गया, जो कैल्शियम का पेंट किया गया दीवार पर, ये कार्बन डाइऑक्साइड के दो तीन दिन पुताई के दो तीन दिन बाद, दो तीन दिन बाद क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करके क्या बनाता है? संगमरमर बनाता है। Calcium, calcium carbonate, calcium carbonate, ये जो है उसके ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का परत जम जाता है और जो पानी होता है भाप बन के उड़ जाता है। एच टू ओ, ये पानी है, जल है, ये जल क्या है? भाप बन के उड़ जाता है और ये क्या बनता है? संगमरमर, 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 संगमरमर क्या बनता है? संगमरमर, ये संगमरमर बनता है। तो इस तरह से जब संगमरमर का सूत्र, यही संगमरमर का सूत्र है, कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र क्या होता है? संगमरमर, जिसके कारण क्या होती है? दीवार चमकदार हो जाती है, दो तीन दिन बाद जो चमक आ जाती है। इसका, इसका नाम है calcium carbonate, calcium, calcium carbonate, carbonate. ये कैल्शियम कार्बोनेट कैसा होता है? ये कैल्शियम कार्बोनेट का मतलब एक कैल्शियम की संयोजकता क्या होती है? प्लस दो होती है और कार्बोनेट की माइनस दो होती है, तो दो दो कट करके कैल्शियम कार्बोनेट होता है। और इसी तरह ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का कैल्शियम का दो होता है, दो से गुणा ऑक्साइड का ओ एच का हाइड्रा हाइड्रोक्साइड का माइनस वन, तो यहाँ एक लिखा नहीं जाता, इसलिए ये हमारा क्या बनता है? ये क्या बनता है? ये सॉलिड हो जाता है, सॉलिड जम जाता है, पत्थर की तरह जम जाता है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन के माध्यम से हम यह समझ गए कि दीवारों पर संगमरमर की या कैल्शियम कार्बोनेट की परत जम जाती है, जिसके कारण दीवार चमकदार और सफ़ेद हो जाती है। तो इस तरह से यह अब यह जो है प्रश्न बड़ा ही रुचकर है, बड़ा ही इंटरेस्टेड है और बोर्ड परीक्षा में या किसी कंपटीशन एग्जाम में ज़रूर पूछा जाता है, इससे संबंधित प्रश्न ज़रूर पूछा जाता है।